नमस्कार, आप देख रहे हैं देश का सबसे दमदार बुलेटिन Rashtravaad. मैं हूं आपके साथ हिंदुस्तान की बेटी माधुरी कलाल। उत्तर प्रदेश में भगवा का जलवा देखकर हैदराबाद के नफरती भाईजान बाबरी, बीफ और बेटी का दंगाई प्लान बनाने में जुट गए। उत्तर प्रदेश के मुसलमानों का एक मुश्त वोट हथियाने के लिए भाईजान किसी भी हद तक जाने को तैयार है। मैं हिंदुस्तान की बेटी भाईजान को यह बता दूं कि भाईजान बाबरी के गड़े मुर्दे को तो उखाड़ ही रहे हैं, साथ ही उन्होंने अब बीफ जैसे संवेदनशील मुद्दे को भी कुरेदना शुरू कर दिया है। भाईजान को पता है कि बीफ इस देश के 100 करोड़ से भी ज्यादा हिंदुओं के आस्था से जुड़ा मुद्दा है, लिहाजा बीफ के मुद्दे को उठाकर ओवैसी उत्तर प्रदेश का माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। हैदराबादी भाईजान बाबरी और बीफ के साथ ही अब बेटी के मुद्दे को भी उठा रहे हैं। ओवैसी अब बेटी का जिक्र कर रहे हैं, अंगूर की बेटी मतलब शराब। अंगूर की बेटी के मुद्दे को उठाकर बीजेपी को घेरने की कोशिश हो रही है। मैं हिंदुस्तान की बेटी पिछले कई दिनों से ये महसूस कर रही हूं कि भाईजान अपनी जनसभाओं में उन्हीं मुद्दों को उठाते हैं जिससे प्रदेश में सांप्रदायिक उन्माद पैदा हो। ओवैसी की कोशिश ये है कि उत्तर प्रदेश के मतदाता मजहबी लाइन पर बट जाए ताकि मुस्लिम बहुल इलाकों में ओवैसी की पार्टी की आसानी से जीत हो जाए।
केरल में इनका एक प्रेसिडेंट कहा था कि आपको बीफ देंगे, इलेक्शन में याद होगा आपको, और अब ये कह रहे हैं कि शराब दे देंगे। तो इनके पास कोई मॉरल स्टैंडर्ड्स नहीं है।
तो इन लोगों ने एक नई दुकान खोल रखी है। ये दुकान है अफवाह फैलाने की। अफवाह मैन्युफैक्चर करो, फिर अफवाह को प्रवाहित करो।
2014 के पहले देश के अंदर अविश्वास था, देश में अराजकता थी, देश में लोगों के मन में सरकार के प्रति एक गुस्सा था।
14 में कौन जीता बताओ? भाजपा जीती या नहीं जीती? 17 में कौन जीता? 19 में कौन जीता? और 22 में कौन जीतेगा?
दंगल से पहले भाईजान का दंगाई दांव, बाबरी बीफ और बेटी पर अंगद पांव।
कुछ भी करेंगे सत्ता के लिए, शराब भी पिलाएंगे, बीफ भी खिला देंगे, जो बोले कर देंगे, बस सत्ता चाहिए इन लोगों को।
योगी का राम राम, लैला का कोहराम, भगवा के विरोध में ओवैसी का गजवा।
बाबरी मस्जिद की शहादत डेमोलिशन हुआ, एक कन्विक्शन नहीं हुआ, मोदी सरकार अपील नहीं करती।
हैदराबाद के भड़काऊ भाईजान असदुद्दीन ओवैसी ने कसम खा ली है कि यूपी के दंगल में सिर्फ उन्हीं मुद्दों को उठाएंगे जिससे दंगा भड़कने का खतरा हो। यूपी में भाईजान ने 2 दर्जन से ज्यादा रैलियां और जनसभाएं की हैं, लेकिन क्या मजाल कि इन्होंने मुसलमान और इस्लाम को छोड़कर किसी और मुद्दे पर कहीं भी कोई तकरीर की हो। योगी के करीब 4.75 साल के शासनकाल में यूपी में एक भी बड़ा सांप्रदायिक दंगा नहीं हुआ है, लिहाजा भाईजान के पास मुसलमानों को भड़काने का कोई ताजा मुद्दा नहीं है, इसलिए वो मुसलमानों के गड़े मुद्दे के मुर्दे को कब्र से खोद कर निकाल रहे हैं। ओवैसी की कोशिश ये है कि 3 तलाक जैसे प्रगतिशील कदम से यूपी में बीजेपी को जो फायदा हुआ है उसकी धार को कुंद कर दिया जाए। ओवैसी की भड़काऊ मजहबी तकरीरों का असर यह हो रहा है कि बीजेपी भी अब भाईजान की हार्डलाइनर पीच पर खेलने को मजबूर हो रही है।
बाबरी मस्जिद की शहादत डेमोलिशन हुआ, एक कन्विक्शन नहीं हुआ, मोदी सरकार अपील नहीं करती। मक्का मस्जिद में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, 7 लोग मारे गए, उसके खिलाफ अपील नहीं करती। समझौता ट्रेन ब्लास्ट हुआ, कौन किया नहीं मालूम, अपील नहीं करते।
मुगलों के राज को वापस आने को बात कहने का प्रयास करते हैं। मैंने कहा है कि अगर ओवैसी के अब्बाजान कब्र से भी निकल के आ जाएंगे तो भी भारतवर्ष में मुगलों का राज नहीं आने वाला है। यहाँ पर मोदी और योगी का ही राज रहेगा।
यूपी में अपने गजवा प्लान को अंजाम तक पहुंचाने के लिए भड़काऊ भाईजान अब नया फॉर्मूला लेकर आए हैं। यूपी में योगी की भगवा मुहिम पर लगाम लगाने के लिए ओवैसी ने बाबरी बीफ और बेटी का नया कॉकटेल लॉन्च किया है। क्या है ओवैसी का बाबरी बीफ और बेटी का कॉकटेल, इसको समझना बहुत जरूरी है। सबसे पहले समझते हैं ओवैसी का बाबरी प्लान। दरअसल बाबरी मस्जिद का मामला सुप्रीम कोर्ट के 9 नवंबर 2019 के ऐतिहासिक फैसले के बाद पूरी तरीके से हल हो चुका है। इस देश के हिंदुओं और मुसलमानों ने बाबरी के ऐतिहासिक अदालती फैसले को सर आंखों पर लिया, लेकिन ओवैसी ने यूपी के मुसलमानों को भड़काने के लिए बाबरी मस्जिद को अब चुनावी मुद्दा बनाने की मुहिम छेड़ दी है।
बाबरी मस्जिद की शहादत डेमोलिशन हुआ, एक कन्विक्शन नहीं हुआ, मोदी सरकार अपील नहीं करती।
ओवैसी अपनी हर रैली में बाबरी के गड़े मुर्दे को एक बार जरूर उखाड़ देते हैं। बाबरी बीफ और बेटी का कॉकटेल क्या है भाईजान का बीफ खेल। दरअसल साल 2017 में केरल में हुए उपचुनाव के दौरान बीजेपी के उम्मीदवार एन श्रीप्रकाश ने बयान दिया था कि मेरी तरफ से अच्छी क्वालिटी के बीफ की सप्लाई सुनिश्चित करने की पूरी कोशिश की जाएगी। भड़काऊ भाईजान केरल के एक बीजेपी उम्मीदवार के साल 2017 के बयान को अब यूपी चुनाव में भुनाने की कोशिश कर रहे हैं।
जहां इनको सूट करता है वही करते हैं।
केरल में इनका एक प्रेसिडेंट कहा था कि आपको बीफ देंगे, इलेक्शन में याद होगा आपको।
भाईजान साल 2017 में केरल के एक बीजेपी उम्मीदवार के बीफ वाले बयान को 2022 के यूपी चुनाव में अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि yogi adityanath ने साल 2017 में सत्ता संभालने के तुरंत बाद यूपी में अवैध बूचड़खानों का पैकअप करवा दिया था। बाबरी बीफ के अलावा ओवैसी ने अब बेटी का मसला भी कुरेद दिया है। बाबरी बीफ और बेटी का कॉकटेल क्या है भाईजान का बेटी खेल? दरअसल आंध्र प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष सोमू वीरराजू ने मंगलवार को अमरावती की रैली में कहा था कि प्रदेश में अगर बीजेपी की सरकार आई तो वो महज 75 रुपए में शराब की बोतल मुहैया कराएगी। इतना ही नहीं, सोमू वीरराजू ने यह भी कहा था कि अगर राजस्व कलेक्शन अच्छा हुआ तो सिर्फ 50 रुपए में दारू की बोतल दी जाएगी। भाईजान ने आंध्र प्रदेश के बीजेपी अध्यक्ष के बयान को भी यूपी में अप्लाई कर दिया।
ये शराब से बड़ी मोहब्बत हो गई बीजेपी वालों को, बहुत ज़्यादा मोहब्बत नजर आ रही शराब से। ऐसा लग रहा है कि अंगूर की बेटी से निकाह कर चुके हैं लोग।
यूपी के चुनाव में भाईजान ने अंगूर की बेटी का जुमला यूं ही नहीं फेंक दिया है। दरअसल ओवैसी जानते हैं कि इस्लाम में शराब को हराम माना गया है। ऐसे में अंगूर की बेटी का जुमला फेंककर ओवैसी मुसलमानों में बीजेपी के प्रति नफरत पैदा करना चाहते हैं। यूपी में नफरती तकरीरों का आलम यह हो चुका है कि ओवैसी मुसलमानों से सिर्फ और सिर्फ मजलिस की पतंग उड़ाने की मांग कर रहे हैं, तो बीजेपी के नेता खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि उन्हें शरिया मानने वालों का वोट नहीं चाहिए।
मुझे शिकायत जयंत चौधरी से नहीं है, मुझे शिकायत तुमसे है। तुम गए क्यों? ये तुम्हारा मंच है, तुम यहां पर आओ, मैं कंधे पे बिठाने तैयार हूं तुमको।
जो पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा बोलते हैं, जिनकी मानसिकता भारत में विपरीत है, जो निश्चित रूप से जो भारत में शरिया के शासन का जो सपना देख रहे हैं, ऐसे किसी का भी वोट भारतीय जनता पार्टी को ना चाहिए और ना भारतीय जनता पार्टी को देने वाले हैं।
साफ है कि यूपी के चुनाव में इस बार सांप्रदायिक ध्रुवीकरण की जोर आजमाइश परवान चढ़ चुकी है। मजहबी लाइन पर चुनाव प्रचार से कोई परहेज नहीं कर रहा है। कहने की जरूरत नहीं कि आने वाले दिनों में यूपी की चुनावी फिजा और ज्यादा भड़काऊ होने जा रही है। स्वस्थ लोकतंत्र के लिए इससे अच्छा संकेत कतई नहीं माना जा सकता।
इनके पास कोई मॉरल स्टैंडर्ड्स नहीं है।
Bureau report, Zee Media.
Uttar Pradesh के दंगल में सियासी दलों के बीच शब्दों की सीमाएं तोड़ने का सिलसिला भी जारी है। कभी चिलमजीवी तो कभी गांजा और कभी लड़का सांड जैसे शब्द सुनाई पड़ रहे हैं। अब गृह मंत्री अमित शाह ने निजाम शब्द बोलकर विपक्षी दलों पर तगड़ा हमला बोला। शाह ने samajwadi party पर निशाना साधते हुए लोगों से सवाल किया कि उन्हें रामराज चाहिए या फिर निजाम का राज। मैं हिंदुस्तान की बेटी Rashtravaad में बार बार उत्तर प्रदेश में माफियागिरी और माफियाओं पर बुलडोजर चलने का मुद्दा उठाती रही हूं और राष्ट्रवादी दर्शकों को बताती भी आई हूं कि किसने माफिया का साथ दिया और किसने माफिया को जेल भेजा।
बीजेपी एक तरफ रामराज की बात कर रही है तो दूसरी तरफ विकास की बात भी। रामराज के नाम पर बीजेपी के पास अयोध्या में भव्य राम मंदिर है, काशी में दिव्य कॉरिडोर। मैं हिंदुस्तान की बेटी सवाल पूछती हूं कि क्या उत्तर प्रदेश के चुनाव में अब सिर्फ मंदिर मुसलमान ही सबसे बड़े मुद्दे बचे हैं? क्या इससे ही उत्तर प्रदेश का भला हो जाएगा?
भारत माता की, भारत माता की। अवैध कमाई से जिन्होंने संपत्ति अर्जित की है, या तो संपत्ति सरकार जब्त कर रही है या उस पर सरकार का बुलडोजर चल रहा है।
यूपी मांगे योगी का रामराज,
आज सभी दंगाइयों को मालूम है, अगर दंगा करेंगे तो 7 पीढ़ियां भरपाई करते करते थक जाएंगी।
बुआ बबुआ के निजाम पर शाही प्रहार,
आपको नसीमुद्दीन, इमरान, आजम और मुख्तार वाला निजाम चाहिए क्या?
पियर का चाचा का लखीमपुर में ललका साड़ वाला दांव,
योगी जी मोदी जी के ललका सांड से सब परेशान हैं।
बबुआ के चमचे की जहरीली जुबान, समाजवादी संस्कार, सनातन का अपमान।
बाबा जी आपको सुल्तान पीना है तो उत्तराखंड में जाकर पिए।
यूपी के दंगल में भड़काऊ भाईजान जहां अपनी जहरीली जुबान से दंगाई दांव चल रहे हैं ताकि मुसलमानों के वोट बैंक पर कब्जा कर सकें, तो दूसरी तरफ बुआ बबुआ इस कोशिश में हैं कि कैसे उनका मुस्लिम वोट बैंक बचा रहे। लेकिन दंगाई साजिश से सियासी फसल काटने की जुगत में जुटे नेताओं पर बाबा की कड़ी नजर है और उनके प्लान को कुचलने के लिए बुलडोजर तैयार है।
आज सभी दंगाइयों को मालूम है, अगर दंगा करेंगे तो 7 पीढ़ियां भरपाई करते करते थक जाएंगी।
हालात बदलेंगे जब कौन बचाने आएगा तुमको? जब योगी अपने मठ में चले जाएंगे, मोदी पहाड़ों में चले जाएंगे, जब कौन आएगा?
वो बातें भूल जाइए, बोलो बुलडोजर वाली नहीं ये बुल संभाल पा रहे हैं ना बुलडोजर संभाल पाएंगे।
यूपी के मुरादाबाद में अमित शाह ने तुष्टिकरण की राजनीति पर सीधा हमला बोला। गृह मंत्री शाह ने विपक्षी दलों के तुष्टिकरण वाले खेल पर जबरदस्त हमला बोला। उन्होंने कहा कि निजाम का मतलब शासन होता है, लेकिन यूपी में निजाम का मतलब नसीमुद्दीन, इमरान मसूद, आजम खान और मुख्तार अंसारी है। गैर बीजेपी शासन में इनकी तूती बोलती थी और जनता त्रस्त रहती थी। इनमें नसीमुद्दीन और इमरान मसूद कांग्रेस पार्टी में हैं, जबकि आजम खान samajwadi party के दिग्गज नेता हैं, जो योगी राज में भ्रष्टाचार के आरोपों में जेल की चक्की पीस रहे हैं। समाजवादी राज में जिस मुख्तार अंसारी की तूती बोलती थी, योगी राज ने उसे नानी याद दिला दी और फिलहाल बेल के इंतजार में वो बांदा जेल में सड़ रहा है।
उनके निजाम का मतलब है एन से नसीमुद्दीन, आई से इमरान मसूद, जेड से आजम खान और एम से मुख्तार अंसारी। भाई आप मुझे बताओ, आपको नसीमुद्दीन, इमरान, आजम और मुख्तार वाला निजाम चाहिए क्या?
मुख्तार अंसारी को जेल में बंद करने का काम किसी ने किया है तो आदरणीय योगी जी ने किया। मित्रों, आज उसकी नानी याद आ रही है।
अब की बार
अमित शाह ने सवाल उठाया कि बबुआ के निजाम में सिर्फ दंगे होते थे, क्योंकि उनके लिए निजाम का मतलब मुस्लिम तुष्टिकरण के अलावा कुछ नहीं था, जबकि योगी के निजाम में सच में रामराज है। अयोध्या में भव्य राम मंदिर की नींव करीब करीब तैयार हो चुकी है। दिव्य काशी के दर्शन दुनिया कर चुकी है। मथुरा के कायाकल्प के प्लान पर योगी सरकार काम कर रही है। अमित शाह यही नहीं रुके, उन्होंने 2017 से पहले यूपी में होने वाले दंगों पर akhilesh yadav को घेरा।
अखिलेश बाबू के शासन में 700 दंगे हुए थे। ये मेरा पश्चिमी उत्तर प्रदेश, चौधरी चरण सिंह का प्रदेश, पूरा लहू लुहान कर कर रख दिया था।
यूपी की जंग जैसे जैसे करीब आ रही है, akhilesh yadav पर सबसे ज्यादा हमले बीजेपी कर रही है। समाजवादी इत्र के अपवित्र होने के बाद बबुआ पहले से बैकफुट पर हैं, लिहाजा बीजेपी का हर बड़ा नेता उन पर सबसे ज्यादा हमला बोल रहा है। महाराजगंज में आज योगी बाबा ने फिर बबुआ पर दंगाइयों को शह देने का आरोप लगाया।
आज सभी दंगाइयों को मालूम है, अगर दंगा करेंगे तो 7 पीढ़ियां भरपाई करते करते थक जाएंगी। पिछली सरकारों ने आस्था के साथ कितना खिलवाड़ किया था। पर्व और त्योहार आते थे, दंगा शुरू हो जाता था।
मुख्यमंत्री जी से बड़ा झूठा मुख्यमंत्री कोई नहीं हो सकता धरती पर। अगर योगी होकर के कोई झूठ बोले, भगवा वस्त्र पहन करके झूठ बोले, तो उसमें कोई भरोसा कैसे करेगा?
साइकिल वालों का संस्कार, माफिया का सम्मान, भगवा का अपमान। akhilesh yadav की रैलियों में हो रही भीड़ देखकर भगवा कैंप को साफ समझ आ गया है कि इस बार लड़ाई न हाथ से है न हाथी से, सिर्फ साइकिल से है। लिहाजा शाह, मोदी और योगी के निशाने पर सबसे ज्यादा akhilesh yadav ही हैं।
लाल टोपी वालों को सरकार बनानी है आतंकवादियों पर मेहरबानी दिखाने के लिए। और इसलिए याद रखिए, लाल टोपी वाले यूपी के लिए रेड अलर्ट है, रेड अलर्ट।
तो अखिलेश ने भी अपने चेलों को योगी, मोदी और शाह के पीछे छोड़ दिया है। हापुड़ में बबुआ के चेले असलम चौधरी ने योगी, शाह, मोदी के लिए जहर उगला। उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो चुकी है और जल्द ही अगर बाबा का बुलडोजर असलम के दिमागी पुर्जे हिला दे तो हैरत नहीं होना चाहिए।
अरे मोदी और योगी और अमित शाह, उल्टी तुम दबा के भागने का काम करो। बाबा जी आपको सुल्फा पीना है तो उत्तराखंड में जाके पिए।
तो साइकिल पर सवार पियरका चाचा ने आज लखीमपुर में फिर ललका सांड को भगवा के पीछे दौड़ा दिया।
कि योगी जी मोदी जी के ललका सांड से सब परेशान हैं। आप ट्रामा सेंटर चले जाइएगा, 90-70% पेशेंट आपको इनके ललका सांड से लड़के आ रहे हैं। वो अलग परेशान है। किसान कारकल मटर चर जा रहे हैं, गोभी चर जा रहे हैं, गेहूं चर जा रहे हैं।
यूपी के रण में जहां भगवा कैंप बबुआ को तुष्टिकरण, भ्रष्टाचार और माफियागिरी के आरोपों पर घेर रहा है, तो बबुआ कैंप चिलमजीवी, गांजा सेवी जैसे आरोप लगाकर भगवा का अपमान कर रहा है। लेकिन उन्हें याद रखना चाहिए कि भगवान श्री राम की धरती पर कल्याण उसी का होगा जो भगवा का सम्मान करेगा। Bureau report, Zee Media.
Mahatma Gandhi के खिलाफ आपत्तिजनक लफ्जों का इस्तेमाल कर नाथुराम गोडसे का महिमा मंडन करने वाले कालीचरण महाराज की गिरफ्तारी को लेकर छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार और मध्य प्रदेश की बीजेपी सरकार आमने सामने। छत्तीसगढ़ पुलिस ने आज तड़के 4 बजे मध्य प्रदेश के खजुराहो से कालीचरण महाराज को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन गिरफ्तारी से पहले छत्तीसगढ़ पुलिस ने मध्य प्रदेश पुलिस को इसकी सूचना नहीं दी। अब मध्य प्रदेश सरकार कह रही है कि छत्तीसगढ़ पुलिस ने इंटर स्टेट प्रोटोकॉल का उल्लंघन किया। मैं हिंदुस्तान की बेटी महात्मा गांधी को अपशब्द कहने वाले कालीचरण महाराज की गिरफ्तारी का विरोध नहीं कर रही, लेकिन यह सवाल तो जरूर है कि छत्तीसगढ़ पुलिस ने आखिर प्रोटोकॉल का उल्लंघन क्यों किया। नियम यही है कि अगर किसी एक राज्य की पुलिस कार्रवाई के लिए दूसरे राज्य में दाखिल हो तो इसकी विधिवत सूचना वहां की पुलिस को दे। छत्तीसगढ़ पुलिस की इस कार्रवाई से यही लगता है कि एक भगवाधारी आरोपी की गिरफ्तारी को भी राजनीतिक मुद्दा बनाने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल कालीचरण महाराज ने बापू के लिए जिस भाषा का इस्तेमाल किया उसके खिलाफ एक्शन तो सख्त लिया ही जाना चाहिए।
और मोहनदास करमचंद गांधी ने सत्यानाश।
सूचना थाने को देना चाहिए पहले या बाद में, न तो इन्होंने पहले दी न बाद में दी।
संस्कृति बचाओ मंच संत महंत कालीचरण की गिरफ्तारी का विरोध करता है।
कार्रवाई हो रही है उसमें भी हर बार अगर सवाल उठेंगे तो समाज में फिर व्यवस्था कैसे बन पाएगी?
कालीचरण महाराज पर तकरार, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में आर पार।
जो कड़ी कार्रवाई करनी थी, जो लोग अपेक्षा कर रहे थे, छत्तीसगढ़ सरकार ने पूरा किया।
संत की गिरफ्तारी पर सियासत में उबाल, मध्य प्रदेश में भगवा ब्रिगेड का बवाल।
और गांधी जी के नाम पर इस प्रकार की कार्रवाई करना, ये मुझे लगता है कि विधि सम्मत नहीं है।
कालीचरण महाराज की गिरफ्तारी के बाद मध्य प्रदेश की भगवा ब्रिगेड का गुस्सा सातवें आसमान पर है। भगवा ब्रिगेड का आरोप है कि मुसलमानों को खुश करने के लिए छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार देश के संघीय ढांचे के साथ खिलवाड़ कर रही है।
संस्कृति बचाओ मंच संत महंत कालीचरण की गिरफ्तारी का विरोध करता है। छत्तीसगढ़ की पुलिस मुस्लिमों को खुश करने के लिए हमारे संत महंतों को टारगेट बना रही है। अगर उन्होंने कुछ गलत किया था तो पहले मध्य प्रदेश की पुलिस को अपने संज्ञान में लेना चाहिए था, अपने विश्वास में लेना चाहिए था, उसके बाद उनकी गिरफ्तारी करनी चाहिए थी।
कालीचरण महाराज की गिरफ्तारी को लेकर भगवा ब्रिगेड भड़का हुआ है, ये बात तो समझ में आती है, लेकिन गिरफ्तारी के तौर तरीकों को लेकर छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार और मध्य प्रदेश की बीजेपी सरकारों ने म्यान से तलवारें खींच ली हैं। आपको बता दें कि कालीचरण महाराज को छत्तीसगढ़ पुलिस ने आज तड़के मध्य प्रदेश के खजुराहो के बागेश्वर धाम के एक लॉज से गिरफ्तार कर लिया। इंटर स्टेट प्रोटोकॉल के मुताबिक छत्तीसगढ़ पुलिस को गिरफ्तारी से पहले इसकी सूचना खजुराहो पुलिस को देनी चाहिए थी, लेकिन छत्तीसगढ़ पुलिस ने ऐसा नहीं किया। छत्तीसगढ़ पुलिस की इस गलती को मध्य प्रदेश की बीजेपी सरकार मुद्दा बना रही है।
किसी नक्सली को नहीं पकड़ा भूपेश सरकार ने। एक व्यक्ति की जिसने शाब्दिक त्रुटि कर दी थी, जो गलत भाषा बोल गया था, गलत बोला इसलिए केस रजिस्टर्ड हो गया उस पर। केस रजिस्टर्ड हो गया तो उसको कौन सी अपराधी को ऐसे को पकड़ रहे थे आप? आपने तो कोई धारा ऐसी लगाई नहीं, जमानती धारा लगाई है आपने। तो जमानती धाराओं में जमानत ले सकते थे आप, न्यायालय फैसला करता जो भी करना था।
महात्मा गांधी गाली देने वाले व्यक्ति, गोडसे के जिंदाबाद कहने वाले व्यक्ति का ये समर्थन करते हैं या विरोध करते हैं? इस गिरफ्तारी से वो प्रसन्न है कि दुखी हैं?
दरअसल कालीचरण महाराज ने छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में आयोजित धर्म संसद के आखिरी दिन 27 दिसंबर को बापू के खिलाफ आपत्तिजनक बयान दिया था। बापू को देश के बंटवारे का गुनहगार ठहराते हुए कालीचरण महाराज ने गांधी को गाली तक दे दी थी और साथ ही नाथूराम गोडसे का महिमा मंडन किया था। दिलचस्प यह है कि रायपुर की धर्म संसद में तब छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी मौजूद थे। कालीचरण ने जैसे ही बापू को भला बुरा कहना शुरू किया, भूपेश बघेल धर्म संसद छोड़कर बाहर निकल गए।
और महा मोहनदास करमचंद गांधी ने सत्यानाश किया। और नाथुराम गोडसे जी को नमस्कार है, मार डाला।
धर्म संसद में कालीचरण ने जो बोला तो ऐसा लगा कि तैश में आकर बोल दिया है, लेकिन बाद में भी अपने बयान पर माफी मांगने की बजाय कालीचरण ने उसे जायज ठहरा दिया। बापू को गरियाने के 2 दिन बाद एक वीडियो जारी कर कालीचरण ने कहा कि मुझे मृत्यु दंड स्वीकार है, लेकिन माफी नहीं मांगूंगा।
मर जाए मेरे जैसे करोड़ों कालीचरण, हिंदुत्व को बचाने के लिए, धर्म को बचाने के लिए, सनातन हिंदू धर्म की रक्षा के लिए तैयार है हम मृत्यु दंड को पाने के।
कालीचरण के इस आपत्तिजनक बयान के बाद कांग्रेस नेता प्रमोद दुबे की शिकायत पर रायपुर पुलिस ने उनके खिलाफ आईपीसी की धारा 505(2) और 294 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया और उसके बाद खजुराहो के बागेश्वर धाम से आज तड़के उन्हें गिरफ्तार कर लिया। पुलिस देर शाम उन्हें रायपुर लेकर पहुंची, जहां शुक्रवार को उन्हें अदालत में पेश किया जाएगा। लेकिन ये पूरा मामला अब कांग्रेस बनाम बीजेपी का हो चुका है। बीजेपी के फायर ब्रांड नेता कपिल मिश्रा ने गिरफ्तारी के खिलाफ ट्वीट कर लिखा है, अभिव्यक्ति की आजादी केवल प्रभु राम को, मां दुर्गा को, भारत माता को गाली देने के लिए है। भाषा से आपत्ति हो सकती है, पर राजद्रोह का केस संवैधानिक मर्यादा के खिलाफ। सोचिए, गांधी होते तो क्या इस बात पर जेल में डालने के पक्षधर होते? मामला बापू के अपमान का है, इसलिए दिल में आग होने के बावजूद बीजेपी बहुत संभल कर खेल रही है, लेकिन कांग्रेस पूरी तरह से गिरफ्तारी का समर्थन कर रही है। कांग्रेस ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट दागा है, जय भारत जय संविधान, नहीं सहेंगे बापू का अपमान। साफ है कि कालीचरण महाराज की गिरफ्तारी पूरी तरह से सियासी रंग ले चुकी है और इस मुद्दे को लेकर बीजेपी और कांग्रेस आमने सामने हैं। बहरहाल कालीचरण का गुनाह कितना बड़ा है और उन्हें जमानत मिलेगी या नहीं, ये अदालत तय करेगी। Bureau report, Zee Media.
Gandhi का अपमान करने वाले गेरुआधारी कालीचरण अब छत्तीसगढ़ में जेल की चक्की पीसेंगे। कांग्रेस की छत्तीसगढ़ सरकार ने उन्हें मध्य प्रदेश से गिरफ्तार कर लिया। गांधी का अपमान करने वालों को सजा होनी भी चाहिए। मैं हिंदुस्तान की बेटी कांग्रेस से एक सवाल पूछना चाहती हूं कि क्या जिस तेजी से उन्होंने एक गेरुआधारी को गिरफ्तार किया, क्या भगवा का अपमान करने वालों के खिलाफ उसी तेजी से एक्शन लेंगे? मैं हिंदुस्तान की बेटी Rashtravaad के दर्शकों को यह बता दूं कि कवर्धा में हिंदू ध्वजा का जब जिहादी गैंग ने अपमान किया था तो कई दिन तक वहां के कांग्रेस सरकार चुप्पी साध कर बैठी थी। तो क्या यह नहीं माना जाए कि एक बार फिर कालीचरण की गिरफ्तारी के बहाने कांग्रेस ने तुष्टिकरण की राजनीति करने की कोशिश की?
और महा मोहनदास करमचंद गांधी ने
गोडसे प्रेमी पर गिरी गाज, शैतानी साजिश, कालीचरण गिरफ्तार।
वो मोहनदास करमचंद गांधी ने सत्यानाश किया। उन नाथुराम गोडसे जी को नमस्कार है, मार डाला वो को।
कालीचरण की काली जुबान उसके गेरुआ पर भारी पड़ गई। अकोला का तथाकथित संत अब छत्तीसगढ़ में जेल की चक्की पीसेगा। गेरुआ धारण करने वाले कालीचरण की गिरफ्तारी होनी भी चाहिए थी और उन्हें राष्ट्रपिता के अपमान की कीमत भी चुकानी चाहिए। लेकिन छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार कालीचरण की गिरफ्तारी के बाद जिस तरह से कानून का ढोल पीट रही है, उस पर बीजेपी सवाल उठा रही है। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने गिरफ्तारी के तरीके पर सवाल उठाए हैं।
दोनों बातें गलत हैं। उन्होंने जो महात्मा गांधी के लिए बोला वो गलत है और इन्होंने जिस तरीके से गिरफ्तारी की वो तरीका गलत है।
लेकिन सवाल उठता है कि जितनी तेजी कांग्रेस ने एक भगवाधारी की गिरफ्तारी पर दिखाई, क्या भगवा का अपमान करने वालों के खिलाफ भी कांग्रेस उसी तेजी से एक्शन लेती है? छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जिस तरीके से कालीचरण की गिरफ्तारी पर उछल रहे हैं, उससे शक होता है कि कालीचरण के बहाने कांग्रेस हिंदू और हिंदुत्व की अपनी लाइन को आगे बढ़ाना चाहती है।
गिरफ्तारी की प्रक्रिया पे उंगली उठा रहे हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि महात्मा गांधी गाली देने वाले व्यक्ति, गोडसे के जिंदाबाद कहने वाले व्यक्ति का ये समर्थन करते हैं या विरोध करते हैं? इस गिरफ्तारी से वो प्रसन्न है कि दुखी हैं?
याद कीजिए, जिस दिन कालीचरण ने महात्मा गांधी का अपमान किया था, उस दिन भूपेश बघेल ने ट्वीट कर कालीचरण को हिंदुत्ववादी बताया था और उससे पहले राहुल गांधी भी गांधी को हिंदू और गोडसे को हिंदुत्ववादी बता चुके हैं।
मैं हिंदू हूं मगर हिंदुत्ववादी नहीं हूं। महात्मा गांधी हिंदू, गोडसे हिंदुत्ववादी।
लेकिन सवाल ये उठता है कि उसी छत्तीसगढ़ के कवर्धा में जब हिंदू ध्वजा को उखाड़ कर फेंक दिया गया तो कांग्रेसी सरकार कई दिन तक सन्नाटे में बैठी रही। भगवा का अपमान करने वाले जिहादी गैंग को क्यों भागने और छिपने का मौका दिया? ऐसे में सवाल उठता है कि क्या भगवाधारियों के खिलाफ कांग्रेस एजेंडे के तहत एक्शन ले रही है? क्या कालीचरण की गिरफ्तारी तुष्टिकरण की राजनीति नहीं है? कालीचरण की गिरफ्तारी के बाद तुष्टिकरण के आरोप लगाते हुए हिंदूवादी संगठनों ने हंगामा शुरू कर दिया है।
हमारे हिंदू संतों को तो गिरफ्तार करने में बड़ी तत्परता कांग्रेस के लोग दिखाते हैं, कांग्रेस शासित राज्य दिखाते हैं, लेकिन ओवैसी जैसे जो कि बोलते हैं कि योगी मुख्यमंत्री नहीं रहेगा तब क्या होगा, ये साफ कह रहे हैं कि हम जो है राम मंदिर को तोड़कर वापस जो है वहां पर बाबरी मस्जिद बनाएंगे। ऐसे लोगों की गिरफ्तारी करने की हिम्मत नहीं होती।
60 साल तक तुष्टिकरण की राजनीति करने वाली कांग्रेस यूपी में खड़ी नहीं हो पा रही। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल यहां प्रभारी हैं और कई रैलियां कर चुके हैं, लेकिन इस बार कांग्रेस को न हिंदू भाव दे रहा है और न मुसलमान। लिहाजा कांग्रेस ने कालीचरण के जरिए एक तीर से दो निशाने साधे हैं। पहला अपने हिंदू और हिंदुत्व वाले एजेंडे को सही ठहराना और दूसरा मुसलमानों को खुश करना। लेकिन राहुल गांधी और कांग्रेस से Rashtravaad सवाल पूछता है कि क्या भगवान राम और कृष्ण का अपमान करने वालों पर भी कांग्रेसी आवाज उठाएंगे? क्या कवर्धा के पापियों को भी जेल भेजेगी छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार?
छत्तीसगढ़ में प्रभु राम के खिलाफ, प्रभु राम का अपमान करते हैं, माता सीता का अपमान करते हैं, ब्राह्मण समाज को पूरी गाली देते हैं, समाज का अपमान करते हैं, ऐसे लोगों के खिलाफ तो छत्तीसगढ़ की पुलिस या सरकार जो है वो कभी एक्टिव नहीं होती है, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करती, उनको गिरफ्तार नहीं करती है।
याद कीजिए असदुद्दीन ओवैसी और उनकी पार्टी के चेले चमचे किस तरह से भगवान राम और वंदे मातरम का अपमान करते रहते हैं, लेकिन अब तक खुले सांड की तरह घूम रहे हैं।
हिंदुस्तान, हम 25 करोड़ है ना, तुम 100 करोड़ है ना, ठीक है, तुम तो हमारे से इतने ज्यादा है। 15 मिनट के लिए पुलिस को हटा लो, बता लेंगे किसमें हिम्मत है, कौन ताकतवर है।
यूपी में देवबंद के धर्मगुरु अरशद मदनी ने खुलेआम तालिबान की तारीफ में कसीदे पढ़े और तबलीगी जमात की तरफदारी की। ओवैसी ने भी तबलीगी जमात की तरफदारी की, लेकिन क्या देश में इन लोगों पर कोई एक्शन हुआ? केवल असदुद्दीन ओवैसी और अरशद मदनी जैसे चंद नाम नहीं है जिन्होंने वक्त वक्त पर भगवा का अपमान किया है। निजामुद्दीन मरकज का मौलाना साद कब से ईडी के रडार पर है। समाजवादी शफीकुर रहमान वर्ग भी तालिबानी सोच के शिकार हैं, लेकिन क्या कांग्रेस कभी ऐसे लोगों पर सवाल उठाती है? जाहिर है कांग्रेस का मकसद कालीचरण के बहाने अपनी सियासत को चमकाने का है। Bureau report, Zee Media.
आज के लिए Rashtravaad में बस इतना ही। कल फिर से तय वक्त पर होगी मुलाकात, तब तक के लिए देखते रहिए Zee Hindustan.